सुशांत सिंह राजपूत के केस में एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि showik chakraborthy, rhea chakraborthy के भाई showik chakraborthy को गिरफ्तार कर लिया गया है NCB के द्वारा और सैमुअल मिरांडा की भी गिरफ्तारी हो चुकी है। ये पहले दो arrest इस केस में सामने आए हैं। सुशांत सिंह राजपूत के केस में ये पहले दो arrest हैं जो ना ही ईडी ना ही सीबीआई कर पाई है। ये पहला arrest और दूसरा arrest जो किया है ये NCB के थ्रू हुआ है और बताया जा रहा है कि सैमुअल मिरांडा और showik chakraborthy continuously drug networking mafia के कनेक्शन में थे और काफ़ी चैट्स और काफ़ी चीज़ें सामने आई। और यही नहीं, NCB लगातार ड्रग नेटवर्क का पर्दाफाश करने में जुट गई है और हर एक पेडलर से पूछताछ चल रही है जिसमें showik chakraborthy का पहला नाम सामने आया है। कहा जा रहा है कि इसके बाद अगला नंबर rhea chakraborthy का ही हो सकता है। नेक्स्ट arrest जो होगा वो rhea chakraborthy का ही होगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि showik chakraborthy ने ये चीज़ एक्सेप्ट कर लिया है, कबूल कर लिया है कि वो अपने बहन rhea chakraborthy के लिए ही ड्रग्स खरीदते थे। और यही नहीं, NCB ने showik chakraborthy के सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस अपने कब्जे में ले लिए हैं, जिसकी अभी भी पड़ताल चल रही है।
इस वक्त आ रही है रिया के भाई showik chakraborthy को NCB ने गिरफ्तार कर लिया है।
और कहा जा रहा है कि इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी सामने आ सकती है जो सुशांत सिंह राजपूत की डेथ में भी जुड़ी हो सकती है।
सुशांत केस से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर, और सिर्फ यही गिरफ्तारी नहीं है बल्कि गिरफ्तारियों का पूरा सिलसिला आज NCB की तरफ से हुआ है। ये तस्वीरें आप देखिए, ये तस्वीरें इस बात की तस्दीक करती हैं कि कैसे।
शायद NCB अपना वो कदम उठा ले जहां पर शौविक के ऊपर भी शिकंजा कस जाए और एक बार शौविक को गिरफ्त में ले लिया जाता है तो इस केस में बहुत आगे तक बढ़ जाएंगी एजेंसीज। उसके बाद मुख्य आरोपी नंबर वन rhea chakraborthy पर भी शिकंजा कस सकता है। यानी शौविक की गिरफ्तारी अब करीब करीब तय लग रही है, लेकिन कब तक होती है गिरफ्तारी, बस इस समय पर ही थोड़ा सा, थोड़ा सा वक्त बचा है एक तरीके से, और वो गिरफ्तारी की तलवार शौविक पर लगातार लटक रही है। कभी भी शौविक को अब NCB गिरफ्तार कर सकती है, क्योंकि ऐसा पता चला है कि शौविक ने माना है कि रिया के कहने पर ड्रग्स।